सबसे पहले इसमें ब्रांड क्या गया है, action tesa आप इसको यूज कर सकते हो, ग्रीन प्लाई को यूज कर सकते हो, पर जो आता है, फिर शॉक आता है, और भी काफी ब्रांड्स आते हैं, आप कोई भी चूज कर लो। छः एम एम से बारह एम एम का आपको मिल जाता है। मैं आगे बताता हूं किस तरीके से आपको ब्रांड चूज करना है। लेकिन अगर हम पकड़ते हैं दस बाई दस का एक कमरा है, उसमें हमें फ्लोरिंग करनी है और हमने शीट वही ले ली, हमने जो रेट देखा था ए सी फोर ब्राउन कलर का था और एक सौ तीस रुपये पर स्क्वायर फीट उसका रेट था। उसमें इंस्टॉलेशन प्लस मटेरियल था, मतलब लेबर और मटेरियल दोनों एक सौ तीस में कंप्लीट हो रहा था। दस बाई दस का कमरा है तो सौ स्क्वायर फीट हुआ हमारा, तो एक सौ तीस रुपया अगर हम रेट पकड़ते हैं तो तेरह हजार रुपया हमारा खर्चा आ जाएगा। आठ एम एम की शीट थी, ए सी फोर था। अभी मेन चीज आपको समझना है, ये ए सी फोर, ए सी थ्री क्या है, कैसे आपको बेवकूफ बना सकता है कोई। एच डी एफ हो गया हाई डेंसिटी, जो मतलब एक प्रॉपर अच्छी डेंसिटी वाली वुड हो गई, एम डी एफ हो गया थोड़ा मीडियम होगा। तो A C one, A C two, A C three, A C four, A C five, A C six क्या है? देखो जो आपका प्लैंक आएगा, जो आता है हमारा नॉर्मल वुड, नीचे वो ही सेम रहेगा, लेकिन जो उसके ऊपर लैमिनेट होगी, जो बियर टीयर सहन करेगी, मतलब आप उस पर कितना चलोगे, कितना उस पर कुछ भी गिरेगा तो वो खराब नहीं होगी, वो इससे होता है। मतलब अगर आपका ए सी फोर है तो वो एक अच्छी क्वालिटी है। मोस्टली फ्लैट वगैरह, घर वगैरह में ए सी थ्री या ए सी फोर यूज किया जाता है। जितना हम ज्यादा करेंगे, ए सी फाइव उसकी जो ऊपर लेयर होगी वो काफी ज्यादा अच्छी होगी, ए सी सिक्स उसकी और ज्यादा अच्छी होगी। मतलब जो कमर्शियल यूज आ जाता है, जहां पे लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, कुछ ना कुछ हो रहा है, वहां पे A C five, A C six use की जाती है। लेकिन कई हमारे घरों में आपको ए सी फोर से कम यूज नहीं करनी है, ए सी फोर ही लेनी है, ये याद रखना। तो आपको कुछ चाइनीज माल मिलता है जो आपको पचास रुपये पर स्क्वायर फीट बोलते हैं कि आपको लेमिनेट फ्लोरिंग मिल जाएगी साठ रुपये, पचपन रुपये। तो वो कौन सी होती है, ए सी वन, ए सी टू, उस पर कोई ग्रेड वगैरह नहीं दिया होता है, वो आपको ऐसे ही उठानी पड़ेगी, वो उस पर लेमिनेट हल्की क्वालिटी का होता है, इसलिए वो सस्ती होती है। तो आपको ए सी थ्री या ए सी फोर लगवानी है, ये हमेशा याद रखना जब किसी भी कंपनी का लोगे, लेकिन आपको बोलना है ए सी थ्री या ए सी फोर ही हमें लगवानी है, इसी के हिसाब से रेट होता है। और यहीं पे आपको बेवकूफ बनाया जा सकता है कि आप सस्ती लगाने के चक्कर में ये कर लो। अभी हम बात करते हैं मटेरियल, लगा लो हमने action tesa का मटेरियल ए सी फोर शीट वो ली, लेमिनेट ली, अस्सी रुपये मटेरियल मिला हमें, इसमें कोई इंस्टॉलेशन नहीं है। अस्सी रुपये का अगर हमें मटेरियल मिल रहा है, इतने का ही होता है, सत्तर अस्सी रुपये का ही मार्केट में मिल जाता है मटेरियल, ठीक है। और लेबर, इस समय लेबर कॉस्ट चल रहा है अठारह से पचपन रुपये, पच्चीस रुपये पर स्क्वायर फीट, अठारह से पच्चीस रुपये पर स्क्वायर फीट आपको फिक्स करके प्रॉपर से करके दे देंगे, कोई ज्यादा इसमें नहीं है। और नीचे आपको डालनी होती है पॉलीथीन शीट। अगर पॉलीथीन शीट नहीं डालोगे, नीचे से अगर डैम्पनेस आई, सीलन आए, मॉइस्चर आया, तो आपके जो प्लैंक होंगे ये सड़ सकते हैं, खराब हो सकते हैं। तो आपको नीचे पॉलीथीन शीट डालनी ही डालनी है। वो आपको तीन रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से खर्चा पड़ सकता है। कितना? तीन रुपए। और कुछ लोग क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्टर वगैरह, डायरेक्ट फोम डाल देते हैं। फोम नहीं, उससे पहले पॉलीथीन शीट डालनी है, वो भी 80 से 120 माइक्रोन की होनी चाहिए। कितना? 80 से 120 माइक्रोन की। फिर उसके ऊपर डालनी है आपको फोम, ठीक है, तीन से चार एम एम की फोम होनी चाहिए। वो डालोगे अगर बाई चांस अंडुलेशन भी है, ऊपर खा, उबड़ खाबड़ भी है, तो आपका वो आवाज नहीं करेगा। एक प्रॉपर चलोगे तब भी आवाज नहीं आएगी। इसलिए पॉलीथीन शीट मॉइस्चर के लिए, फोम आपकी आवाज के लिए, अंडुलेशन के लिए। तो वो अप्रॉक्स पांच रुपए पर स्क्वायर फीट पकड़ के चलो। तो टोटल अगर मैं करता हूं एक सौ आठ रुपया पर स्क्वायर फीट एसी फोर आपको मिल जाएगी। मतलब खुद अगर मटेरियल लेते हो, लेबर लगवाते हो, तो आपको सस्ता पड़ता है एज कंपेयर टू अगर मार्केट से उठाते हो तो वो थोड़ा महंगा पड़ेगा, मतलब दो हजार दो हजार रुपए का फर्क पड़ेगा। लेकिन मेरे ख्याल में आपको फुल आपको क्या देना चाहिए, जहां से आप मटेरियल ले रहे हो उसी को ठेका दे देना चाहिए। इंस्टॉलेशन का होता क्या है, अगर बाई चांस खराब निकले, टूटा निकले, तो वो उसकी सरदर्द है, आपकी सरदर्द नहीं। और यही प्राइस जो लेबर का मैं बोल रहा हूं, ये सिंपल पैटर्न बनाने का, मतलब जैसे सिंपल पैटर्न एक यहाँ आ गया, एक यहाँ आ गया, सिंपल पैटर्न। अगर आपको स्टैगर्ड पैटर्न बनाने आगे पीछे, ये चालीस से पचास रुपए पर स्क्वायर फीट भी आपसे ले लिए जाएगा लेबर रेट, और उसमें वेस्टेज काफी ज्यादा होती है, मतलब बीस से पच्चीस परसेंट वेस्टेज हो जाएगी। तो पैटर्न हमेशा सिंपल रखो और ये हो गया।